एक साल तक स्टोर करें, जब मन चाहे एंजॉय करें। कुरकुरे बनाने के लिए किसी भी एक कटोरी या कप से मेजरमेंट लेना है। मैं यहाँ पर एक कटोरी महीन वाली सूजी ले रही हूँ। अगर आपके पास महीन सूजी नहीं है, सूजी को ग्राइंड करके भी यूज़ कर सकते हैं। एक कटोरी सूजी में दो कटोरी पानी डालकर 15 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। जब तक सूजी भीग रही है, दो बड़े चम्मच साबूदाने को लो फ्लेम पर भून लेना है, जब तक कि साबूदाना हल्का सा गर्म ना हो जाए। साबूदाना गर्म हो गया है, इसे एक बर्तन में निकालकर ठंडा कर लेंगे। 15 मिनट में सूजी अच्छे से फूल गई है। इसके ऊपर जो पानी दिखाई दे रहा है उसे हमें निकाल देना है। मैं यहाँ पर कटोरी से नाप कर आपको बता रही हूँ कि एक कटोरी पानी सूजी ने सोख कर लिया है और एक कटोरी पानी इसमें बच गया है। इस पानी को हमें फेंक देना है। साबूदाना ठंडा हो चुका है, ग्राइंडर में डालकर महीन ग्राइंड कर लेना है। अगर महीन ग्राइंड नहीं होता है, छान कर यूज़ कर सकते हैं। मोटे तले वाले पैन को गैस पर चढ़ाइए, इसमें तीन कटोरी पानी डाल दीजिए। जिस कटोरी से सूजी ली थी उसी कटोरी से पानी डालना है। अब इसमें हाफ टी स्पून पापड़ खार डालना है। पापड़ खार नहीं है, वन फोर्थ टी स्पून बेकिंग सोडा डाल सकते हैं और आधा चम्मच नमक डाल दीजिए। जैसे ही पानी में उबाल आ जाए, भीगी हुई सूजी डाल देना है और अब इसे चलाते हुए हमें कुक करना है। धीरे-धीरे ये थिक होने लगेगा। मीडियम फ्लेम पर कुक करते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं, ये गाढ़ा हो गया है। इसी समय इसमें ग्राइंड किया हुआ साबूदाना डालेंगे। ये साबूदाना एकदम महीन ग्राइंड हुआ है। अगर महीन ग्राइंड नहीं हुआ है, छान कर इसमें मिला लीजिए। गैस की फ्लेम ऑफ कीजिए और मिक्स कर लीजिए। एक थाली या फिर प्लेट ले लीजिए, इसे ऑयल से ग्रीस कर लेना है। रेडी किया हुआ सूजी वाला बैटर इसमें पलट दीजिए, ऊपर से प्लेन कर दीजिए। स्टीमर में पानी डालकर इसे रेडी कर लीजिए। मीन्स पानी में उबाल आने दीजिए, इस थाली को रख दीजिए। अब इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच खसखस और एक चम्मच जीरा। ढककर लगभग 10 से 12 मिनट तक इसे कुक होने देना है। 12 मिनट में ये कुक हो जाएगा। फ्लेम बंद कर दीजिए, मिक्स कर लीजिए। बैटर को थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। मीन्स बहुत अच्छे से ठंडा नहीं करना है, हल्का सा ठंडा हो जाए, आप इसमें हाथ लगा सकें इतना ठंडा होना चाहिए। मैं इसे पाइपिंग बैग से बना रही हूँ और अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है, चकली मेकर है, चकली मेकर में भी बना सकते हैं। अगर आपके पास ये दोनों नहीं है, अच्छे क्वालिटी की दूध वाली पॉलीथीन में भी बना सकते हैं।
पाइपिंग बैग में मैंने छोटा सा कट लगा दिया है और अब इसमें डाल देंगे स्टार नोज़ल। अगर आपके पास स्टार नोज़ल नहीं है, सिर्फ कट लगाइए और डायरेक्ट इसमें भर दीजिए और आप उससे भी आसानी से बना सकते हैं। रेडी किया हुआ बैटर इसमें भर लीजिए और एक अच्छी क्वालिटी की पॉलीथीन बिछा लीजिए। अगर आपके फ्रेंड्स और फैमिली में कोई ऐसा है जिन्हें न्यू न्यू रेसिपीज़ बनाना पसंद है या फिर कुरकुरे खाना पसंद है, उनके साथ इस रेसिपी को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। पॉलीथीन में तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है और इस तरह से छोटे-छोटे कुरकुरे बना लीजिए। वैसे कुरकुरे की जगह आप इससे चकली भी बना सकते हैं। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है, प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मुझे ये बताइए आप लोग ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं। आप इसे घर में फैन के नीचे बना सकते हैं, पर बाद में इसे धूप में दो दिन तक अच्छे से सुखा लेना है, क्योंकि ये थोड़े से थिक होते हैं, मोटे होते हैं, सूखने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। एक दिन सुखा लेने के बाद मैंने इसे पॉलीथीन से निकाल कर थाली में डाल दिया और फिर इसे एक दिन और सुखा लिया। सूख कर रेडी हो गए हैं। बिना फ्राई किए हुए कुरकुरे को आप एक साल तक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं और जब भी मन चाहे निकालिए, फ्राई कीजिए। अगर आपके पास एयर फ्रायर है उसमें भी इसे आप फ्राई कर सकते हैं विदाउट ऑयल। कुरकुरे को तलने के लिए तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लेना है। फ्लेम को मीडियम कर दीजिए। थोड़े-थोड़े कुरकुरे इसमें डालते जाइए। 10 से 15 सेकंड में ये रेडी हो जाएंगे। निकाल कर एक बर्तन में रखते जाइए। जितने भी आपको बनाने हैं उतने तलकर रख सकते हैं, बाकी के ड्राई रहने दीजिए। इस तरह से फ्राई किए हुए कुरकुरे को भी आप एयर टाइट कंटेनर में 15 से 20 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। सूजी के इस कुरकुरे को आप बिना मसाले के भी चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। कुरकुरे का मसाला बनाने के लिए आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला या फिर आमचूर पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च लीजिए, मिक्स कर लीजिए। लीजिए तैयार है कुरकुरे का मसाला। इस मसाले को कुरकुरे पर डालिए और मिक्स कर लीजिए। लीजिए तैयार है मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी कुरकुरे। मसाले को एक्स्ट्रा क्वांटिटी में बनाकर आप एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़े से ही फ्राई किए हैं, इसलिए मसाला भी थोड़ा ही बनाया है। कश्मीरी लाल मिर्च तीखी नहीं होती है, इसलिए बच्चे भी इसे एंजॉय कर सकते हैं। पर फिर भी अगर आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च अवॉइड कर सकते हैं। मुझे तो ये मार्केट वाले कुरकुरे से भी ज़्यादा टेस्टी लगे। आप भी इस तरह से सूजी के कुरकुरे घर में बनाइए, खुद भी खाइए, बच्चों को खिलाइए, एंजॉय कीजिए।
बहुत टेस्टी बना है, एकदम क्रिस्पी बना है।
बाय बाय।
इस कुरकुरे को बनाकर आप एक साल तक स्टोर भी कर सकते हैं और जब मन चाहे बच्चों को दीजिए या फिर चाय के साथ एंजॉय कीजिए।